दोस्तो यह एक आत्मा की कहानी है जिसने कई लोगों की जिन्दगी बचा ली है यह आत्मा ऐसे दगपर रहती थी जहां कई बुरे आत्माओं का वास्था और यह सची कहानी अधरित है आप इस वीडियो में जानेंगे कि आत्माई अच्छी भी होती है ऐसे तो हम आपको हर वीडियो में जानकारी देते हैं कि आत्मा को जिसने देखा या भूत प्रेत पिचास को जिसने देखा वो इसे सच मानते हैं और जिन्होंने नहीं देखा वो इसे मिध्या मानते हैं और जिनके साथ यह घड़नाए घड़ जाती है वो जीवन भर इसे भूल नहीं पाते हैं अगर आपके पास भी कोई कहानी है तो आप हमारे चैनल को भेज सकते हैं अगर आपकी कहानी हमारे चैनल को पसंद आती है और सची लगती है तो हमारे चैनल की तरफ से आपको एक इनाम के तोर पर दी जाएगी मित्रो ये जो आत्मा की कहानी है यह एक गाउं की कहानी है सचिन के साथ जो घटना घटी वो आज तक सचिन भूल नहीं पाया सचिन अपने गाउं में किसान का काम किया करता था और गर्मी का समय था गर्मी के समय में सब अपने छट पर बैठ कर एक साथ बात चीत किया करते हैं और साथ में ही छट पर सो जाय करते हैं गर्मी काफी होती है इसलिए पंखा से भी कुछ राहत अनभव नहीं होता तो लोग छट पर सो जाया करते हैं, काउं में अधिक तर लोग छट पर ही सोया करते हैं तो सचिन अपने छट पर सो कर खिसे कहानी किया करता था तो सचिन के चाचा भी काफी खिसे कहानी किया कहते थे और हमेशा वो कोई न कोई ऐसी कहानी सुनाते थे जो थोड़ा सा अलग धुगा करता था एक बार सचीन के चाचा ने सचीन को कहानी सुनानी सुरू की उन्होंने कहा कि एक गाउं में एक भूत Applause करता था जो लोगों को डड़ाया करता था और वो अपनी इच्छा उनसे पूरी करवाया करता था सचीन ये बात मानने को तयार ही नहीं था उसने कहा कि चाचा आप छूट बोल रहे हो ऐसा कुछ होता ही नहीं है तो उसके चाचा ने कहा कि बेटा ऐसा होता है भूद प्रेत होते हैं पर दोनों में काफी पहस हुई लेकिन दोनों में कुछ नतीजा निकल कर नहीं आया कि कौन सही बोल रहा है और कौन गलत बोल रहा है तो चाचा ने कहा ठीक है मैं तुम्हें दूद का दूद और पानी का पानी करके दिखाऊंगा तुम्हें मैं बताऊंगा कि भूत होते हैं और सच में होते हैं इसका अनभव किया जा सकता है सचिन ने कहा ठीक है मैं देखना चाहता हूँ चाचा बहुत बुज़ूरु थे वो समझते थे कि सचिन अभी बच्चा है वो नहीं समझ पा रहा है अभी सुरुवात का किसान है तो उसे इसक पातों का इलम नहीं है उन्होंने कहा ठीक है अभी मक्कई की खेती चल रही है मक्कई तूटकर घराने वाला है एक काम करो जो बर्गत का पुराना पेड़ है उसके बगल में जो अपना खेत है वहाँ मक्कई का टाल लगा हुआ है और मक्कई वहाँ पर छिल रहा है तुम एक काम करना रात में जाकर वहीं पर रुख जाना और वहाँ पर रुखने के बाद तुम सुबह आकर अपना अनुभभ मुझे बताना सचिन ने कहा ठीक है जाजा मैं जाकर ये भी आपकी इच्छा पूरी कर दूँगा सचिन साम को अपने खलिहान पहुँच गया मकई का टाल लगा हुआ था वहाँ पर मकई छिल चुकी थी सारे किसान वहाँ से जा चुके थे मजदूर और सचिन वहाँ अकेला पढ़ गया अकेला वहाँ पर बैठतर अराम से मज़े से गाना सुनने लगा गाने लगा और इंतिजार करने लगा रात का जब रात हो गई काफी रात होई तो उसे अनुभब हुआ कि कुछ खुस्बू उसके नाकों को फार रही है जो खुब सुगंदेथ खुस्बू थी खुब अच्छी खुस्बू थी ऐसी खुस्बू जो आपको नत्रों को चीर दे ऐसा लग रहा था जिसने के वहाँ काफी रात रानी की पेड़ लग गए है काफी सुन्दर खुस्बू का अनुभब हो रहा था ऐसा लग रहा था जिसे रोम रोम खिल चुका हो सचीन अगल बगल देखने लगा उसे लगा कि साइद किसी ने बहुत बड़ा इत्र लगाया हो परफ्यूम मारा हो तो यहाँ वहाँ देखे कि साइद कोई परफ्यूम लगा कर यहाँ आया हो पर उसे भी अनुभव हो चुका था कि रात में इतने बजे इस बिरान में खेत में कौन पर्फ्यूम लगा कराएगा कौन इतनी सुंदर इत्र लगा कराएगा तो उसे थोड़ा सा भैका भी अनुभव होने लगा उसके रोंगटे खरे होने लग गए इत्रो आपके भी रोंगटे खरे हो जाएंगे अगर आप कहीं आधी रात को सुंसान जगा पर हो वहाँ इत्र की खुसबू ऐसी आ रही हो जैसा लग रहा हो कि आपकी आत्माएं आपका जिस्म छोड़ देगी आप उस्तुगंद ऐसे आ रहे हो जैसा लग रहा हो कि कोई पवित्र बस्तु वहां से गुजर रही है सचिन को भी ऐसा ही अनभव हो रहा था सचिन भगवान का नाम ले रहा था कि है भगवान ये भगवान मुझे चाचा ने जो कहा कहीं हो सच तो साबित नहीं होने जा रहा है कोई आत्मा तो मुझे नहीं दिखने वाली है सजीन जैसे तैसे रात गुजारने लगा डर रहा था, उसे नींद भी नहीं आ रहे थी काफी घबरा रहा था, जिंगरों की आवाज उसे सुनाई पर रहे थी काफी डरावनी लग रहे थी कई सारे गाउं में जो परानी होते हैं, जीव होते हैं गिदर जिसे कहते हैं, खिखिर कहते हैं उसकी डरावनी हुआ हुआ की आवाज आ रहे थी और ज़्यादा भे लग रहा था उसे लग रहा था कि अब मेरे पीछे कोई खड़ा है कोई मेरे सामने खड़ा है कोई मेरे बगल में खड़ा है उसे हसास हो रहा था कि उसको चारों तरफ से कई लोगों ने घेर रखा है वो डर के मारे अपना पूरा जिस्म तक हिला नहीं रहा था वो पूरा टाल के बीच में जाकर छिप गया था मकई के बीच में जाकर छिप गया था उसे हैसास हो रहा था कब सुबह हो और कब मेहां से भाग लूँ जैसे किसे सुबह हुई वह घर आया और घर आकर अपने चाचा को सारी बात बताई चाचा उसे अपने कुल देवी के पास ले कर गया और कुल देवी का दरवाजा खोल कर उसे कहा के बताओ क्या सुगंध ऐसी ही थी एक दम सेम सुगंध थी ऐसी ही सुगंध पूरा जैसे मन मोह ले मदूर सुगंध तो सचीने कहा हाँ चाचा बिल्कुल ऐसी ही सुगंध थी उस जगह पर तो कहा बेटा तेरी जान तेरी कुल देवी ने बचाई है तेरी जान तेरी देवी ने बचाई है वहां कई ऐसी बुड़ी आत्मा का आस्थान है पर मैं यहां रात भर प्राथना कर रहा था कि हे देवी हे मेरी कुल देवी मेरे सचिन को बचाना मेरे सचिन की रच्छा करना क क्योंकि वह बच्चा है नादान है सिर्फ अभी अनुभव कर रहा है सचिन ओंधे मूख कुल डेवी के पास गिर गया और प्राथना करने लगा के दुबारा मैं मानूंगा नहीं कि भूत प्रेत या डेवी देवता नहीं होते हैं जरूर होते हैं कहानी कैसी लगी आप जरूर हमें बताईएगा वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा इसे सेर करिएगा अपने मित्रों में मेरे चैनल को सस्क्राइब करिएगा हर रोज मैं आपको एक नई कहानी सुनाता हूँ मैं चाहता हूँ कि आपको अच्छी कहानी मिले और फ्रेस कहानी मिले तब तक के लिए हमें आख्या दें धन्यवाद